हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग आज major domains of the earth के बारे में पढ़ेंगे। हम लोगों ने पिछले वीडियो में the main components of the environment के बारे में पढ़ा था, जिसमें हम लोग जाने थे कि मेन कंपोनेंट्स जो इन्वायरमेंट का है वो थ्री हैं। फर्स्ट है लिथोस्फेयर, सेकंड है एटमॉस्फेयर एंड थर्ड है हाइड्रोस्फेयर। आज हम लोग लिथोस्फेयर के बारे में जानेंगे कि लिथोस्फेयर क्या है। The lithosphere consists of various rocks and minerals. The word lithos in Greek means rocks. It covers 29% of the earth's surface. The lithosphere consists of all types of land masses. The large land masses are known as continents, which are surrounded by large water bodies called oceans. जो लिथोस्फेयर है वो विभिन्न प्रकार के रॉक और मिनरल से बना हुआ है और जो लिथोज वर्ड है वह ग्रीक वर्ड है और उसका मतलब होता है रॉक। और लिथोस्फेयर पूरे हमारे अर्थ के 29% को कवर करता है। और इसमें क्या होता है कि विभिन्न प्रकार के जो मतलब भूभाग हैं इसमें मौजूद होते हैं। जैसे बहुत जो बहुत बड़ा सा भूभाग होता है, बहुत बड़ा सा लार्ज एरिया का, उसको हम लोग कॉन्टिनेंट बोलते हैं। और कॉन्टिनेंट के चारों तरफ से जो वाटर बॉडीज है, पानी है पूरा, उसको हम लोग ओशियंस बोलते हैं। There are seven continents on the earth. In decreasing order of their size they are. हमारे अर्थ पर टोटल सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं और उसको घटते हुए क्रम में यहाँ नेम नीचे दिया गया है, जिसमें सबसे बड़ा जो कॉन्टिनेंट है वो एशिया कॉन्टिनेंट है और हमारा जो इंडिया है वो एशिया कॉन्टिनेंट में ही आता है। सेकंड है अफ्रीका, थर्ड है नॉर्थ अमेरिका, फोर्थ है साउथ अमेरिका, फिफ्थ है अंटार्कटिका, सिक्स है यूरोप और सेवेंथ है ऑस्ट्रेलिया। इस प्रकार से यह पूरे अर्थ पर सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं। Most of the land masses are found in the northern hemisphere, while most of the southern hemisphere is covered by water. There is a great diversity of living beings in continents. Many nations are found in these continents. People speak different languages. They wear different types of clothes and follow various religions and customs. उत्तरी गोलार्ध के अधिकांश भाग में भूभाग है, पानी कम है, जबकि जो दक्षिणी गोलार्ध है उसमें ज़्यादा पानी है, जबकि भूभाग क्या है, कम है। यानी अधिकांशतः भाग में पानी है। दक्षिणी गोलार्ध के अधिकांशतः भाग में पानी है और उत्तरी गोलार्ध के अधिकांशतः भाग भूभाग है।
और जो हमारे कॉन्टिनेंट्स हैं, उसमें बहुत ही, उसमें लोगों, प्राणियों में बहुत ही विभिन्नता पाई जाती है। क्यों पाई जाती है? क्योंकि अलग अलग प्रकार के राष्ट्र हैं वहाँ। अलग अलग प्रकार के लोग हैं जो अलग अलग प्रकार की भाषाएँ बोलते हैं अलग अलग प्रकार के धर्म को अपनाते हैं अलग अलग प्रकार के रीति रिवाज अपनाते हैं। उनमें बहुत ही विभिन्नता पाई जाती है। क्योंकि मान लीजिए हमारा जो देश है, इंडिया, वो एशिया है, एशिया कॉन्टिनेंट में है। तो एशिया कॉन्टिनेंट में एक हमारा जो इंडिया है, पाकिस्तान है, चाइना है, रसिया है, सब है। लेकिन क्या सबका एक ही लैंग्वेज है? नहीं है। सब में अंतर है। लोगों के रहन सहन एक है? नहीं है। सब में अलग है। लोगों के रहन सहन, आचार विचार, बोलचाल, भाषा सब में अंतर पाया जाता है। यानी बहुत ही ज़्यादा विभिन्नता है। मान लीजिए कॉन्टिनेंट को तो आप छोड़ ही दीजिए, केवल आप इंडिया को ही देखेंगे, एक कंट्री को बस लीजिए कहीं, उसी में बहुत सारी विभिन्नताएँ पाई जाती है। हमारे देश में ही बाईस भाषाओं को ही केवल मान्यता प्राप्त है, लेकिन ऐसी बहुत सारी एक सौ इक्कीस के लगभग में भाषाएँ हैं जो हमारे इंडिया में बोली जाती हैं। क्योंकि हर दो चार किलोमीटर के डिस्टेंस में आप जाइएगा तो वहाँ लैंग्वेज चेंज हो जाता है। आप लोग यहीं से बलिया जाइए, वहाँ का लैंग्वेज देखिए बदल जाता है। आगे बनारस थोड़ा सा बढ़िए तो बदल जाएगा, उसके आगे जाइए माने बढ़ बदलते जाएगा भाषा। एक स्टेट से दूसरे स्टेट में गए तो बदलेगा ही। अगर बिहार में ही देख लीजिए तो यहाँ का CHHAPRA का लैंग्वेज देखिए आप, अलग है। मोतिहारी चंपारण की तरफ चले जाइए तो पूरा अलग है। यानी भाषा में बहुत ही अंतर पाया जाता है। हम लोगों के रहन सहन में भी अंतर पाया जाता है। हम लोगों का जो पोशाक है, कपड़ा है, पंजाब में चले जाइए अलग है वहाँ का पहना, बिहार में जाइए अलग है, गुजरात में जाइए अलग है, माने हर जगह का बहुत ही विभिन्नता पाई जाती है। तो जब एक छोटे से जगह में, एक कंट्री में जब इतना अंतर है तो सोचिए एक कॉन्टिनेंट्स में कितना अंतर होगा, और फिर उस प्रकार के सात कॉन्टिनेंट्स हैं तो सातों में कितना अंतर होगा, बहुत ही ज़्यादा अंतर है। इस प्रकार आज हम लोगों ने लिथोस्फीयर के बारे में पढ़ा, लिथोस्फीयर के बारे में जाना कि लिथोस्फीयर जो है वो रॉक्स और मिनरल्स से बना हुआ है। ये पूरे अर्थ का 29% को कवर करता है, क्योंकि हम लोगों को ये मालूम है कि 71% पे वाटर है, अर्थ के 71% पे वाटर है, तो 29% ही बचा और वही जो है वो लिथोस्फीयर है। तो उस लिथोस्फीयर में विभिन्न प्रकार के कॉन्टिनेंट्स हैं, सेवन, सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं। उन कॉन्टिनेंट्स के बारे में हम लोगों ने जाना, उनका नाम जाना। अब नेक्स्ट डे हम लोग एक एक कॉन्टिनेंट्स के बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एशिया कॉन्टिनेंट्स के बारे में जानेंगे।